हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? तो देखिए यहाँ पे जो dfccil की तरफ से जो वैकेंसी आई है, अभी जस्ट उसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया था उसमें इन्होंने बताया कि इस बार हम दो दो पेपर लेंगे आपका सी बी टी वन और सी बी टी टू। बट जो सी बी टी वन है उसमें आपका टोटल non-technical रहेगा, ठीक है, जैसे आर आर बी अपना लेता है, चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट का हो। तो यहाँ पे जो non-technical का क्वेश्चंस है, अगर हम बात करें प्रीवियस ईयर में कैसे आपसे क्वेश्चंस पूछे गए थे non-technical के, तो यहाँ पे हम लोग 2018 का पेपर ले रहे हैं, executive operations and business development में ये पूछा गया था। लेकिन non-technical तो सारे डिपार्टमेंट के लिए कॉमन ही रहेगा I think, मतलब भले ही हर एक डिपार्टमेंट का अलग अलग पेपर हो, बट लेवल तो कॉमन ही रहने वाला है। तो पहले हम लोग general awareness और Reasoning को देखने वाले हैं, इसमें हल्का फुल्का करंट अफेयर भी रहेगा तो उसको इग्नोर करेंगे। बट यहाँ पे देखते हैं कि किस एरिया से और किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए थे, ठीक है। तो चलिए देर किस बात की, मूव करते हैं हम लोग सीधे क्वेश्चंस की तरफ। तो यहाँ पे आपको जो पहले स्टार्टिंग के बारह क्वेश्चन थे वो आपको general awareness और करंट अफेयर से पूछे गए थे। तो पहले के जो करंट अफेयर्स हैं वो आपके हिस्ट्री बन चुके हैं, इस वजह से हम लोग इसमें ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाएंगे और बस ये देख लेते हैं कि किस एरिया से कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे गए थे, एरिया क्या था। तो पहला क्वेश्चन आप देख सकते हो करंट अफेयर से कि किस अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान ने मध्य प्रदेश में बुनियादी ढांचा परियोजना के लिए 525 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है। तो यहाँ पे जो न्यू डेवलपमेंट बैंक था, ठीक है, उसने मध्य प्रदेश में बुनियादी ढांचा परियोजना के लिए 525 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी थी। तो फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट था, यहाँ पे पहला क्वेश्चन जो आपका करंट अफेयर से था, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप देख सकते हो कि अगेन करंट अफेयर से, लेकिन ये स्पोर्ट्स से है आपका, कि 2018 में एशियाई खेलों भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं। तो अगेन हमारा ये स्पोर्ट्स से आप देख सकते हो, करंट अफेयर से ही क्वेश्चन है, लेकिन स्पोर्ट्स से है। तो कितने पदक जीते थे उस टाइम पे 2018 में जो एशियाई खेल हुआ था, तो भारत ने कुल 69, ठीक है, पदक जीते थे यहाँ पे, जिसमें से अगर हम बात करें कि अब ऐसा भी पूछ सकता है आपसे आपसे कि 2018 में जो एशियाई खेल हुआ था ये कहाँ पे हुआ था, तो ये आपका हुआ था इंडोनेशिया में, ठीक है, इंडोनेशिया में हुआ था। और जो इस समय पे जो भारतीय पहलवान है चर्चे में है, उनमें जो यहाँ पे जो विनेश फोगाट थी, ठीक है, विनेश फोगाट, इन्होंने यहाँ पे भारतीय महिला के लिए कुश्ती में अगर हम बात करें तो पहला गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है, पहला पहली भारतीय महिला थी जो कि गोल्ड मेडल जीती थी कुश्ती में। तो यहाँ पे आपका 69 टोटल पदक जीते थे 2018 एशियाई खेलों में। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला जो क्वेश्चन है हमारा थर्ड क्वेश्चन की प्रसिद्ध पुस्तक a house for mister Biswas किसने लिखी है। तो अथर से रिलेटेड general awareness से क्वेश्चन हमारा है कि a house for mister Biswas किसने लिखी है। तो ये आपका वी एस नायपॉल ने लिखी है और ये आपका करेक्ट आंसर है V S Naipaul, a house for mister Biswas. जो अदर ऑप्शंस हैं उनकी अगर हम बात करें तो यहाँ पे मैंने उनके जो कुछ प्रसिद्ध पुस्तकें हैं वो दिखा रखे हैं, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप इसको एक बार देख सकते हो, अदरवाइज हम लोग यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, भारत में कौन सा राज्य हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो भारत में कौन सा राज्य हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक है? उड़ीसा, छत्तीसगढ़, झारखंड या फिर मध्य प्रदेश। तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है, मध्य प्रदेश, ठीक है।
यहाँ पे हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक मध्य प्रदेश है। general awareness से क्वेश्चन हमारा था। अगला जो क्वेश्चन हमारा फिफ्थ नंबर का, निम्नलिखित में से किसने 2018 यूएस ओपन पुरुष एकल चैंपियनशिप जीती? तो किसने जीता था यहाँ पे 2018 यूएस पुरुष ओपन पुरुष एकल चैंपियनशिप? तो जितने भी देखिए आपके 2022 या 23 के यूएस ओपन या फिर ऐसे करके एक ऑस्ट्रेलिया ओपन होता है, ऐसे ही जितने भी हैं उनके जो भी विनर हैं उनको आप लोगों को देख लेना है। तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर है नोवाक जोकोविच, सेकंड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है, जिसमें नोवाक जोकोविच आपका क्या है यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला जो क्वेश्चन है हमारा सिक्स नंबर का कि डैश का सदस्य डैश की अवधि के लिए चुना जाता है। तो यहाँ पे जो आपके ऑप्शंस हैं, अगर यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये पॉलिटी से हमारा क्वेश्चन है और general awareness में आ जाएगा। तो राज्यसभा पाँच वर्ष, राज्यसभा छः वर्ष, लोकसभा तीन वर्ष या लोकसभा चार वर्ष। अगर लोकसभा की बात करें तो पाँच वर्ष अगर होता तो करेक्ट होता। तो यहाँ पे राज्यसभा जो है इसका सदस्य छः वर्ष की अवधि के लिए चुना जाता है। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, राज्यसभा छः वर्ष। अगला क्वेश्चन अगर हम लोग बात करें यहाँ पे सेवेंथ नंबर का, तो महिला वनडे में सर्वाधिक मैच खेलने का विश्व रिकॉर्ड किस भारतीय खिलाड़ी के नाम है? तो ये क्वेश्चन अगेन स्पोर्ट्स से आप देख सकते हो और काफ़ी मतलब अच्छा क्वेश्चन है, ये तो सबको पता होना चाहिए कि सर्वाधिक मैच खेलने का जो वर्ल्ड रिकॉर्ड है किस भारतीय खिलाड़ी के नाम है महिला वनडे में। तो ये आपका मिताली राज अभी जस्ट रिटायर्ड हुई हैं और यहाँ पे जो मिताली राज हैं इन्होंने पहला 2005 में भारत को पहला वर्ल्ड कप यहाँ पे जिताया था, ठीक है, एक दिवसीय क्रिकेट की बात करें तो। और हरमनप्रीत कौर जो है इस टाइम पे वो इंडिया की कैप्टन है, शिखा पांडे अभी खेल रही हैं, झूलन गोस्वामी ने भी अभी संन्यास ले लिया है, ठीक है। तो ये आपका स्पोर्ट्स से क्वेश्चन रहा अगेन। अगला जो क्वेश्चन है हमारा एट्थ क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा से संबंधित है? तो अगेन हमारा जो पॉलिटी से आप क्वेश्चन देख सकते हो, पॉलिटी से क्वेश्चन है कि कौन सा आर्टिकल है जो अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा से संबंधित है। तो जितने भी आर्टिकल हैं आपको सारे आर्टिकल तो पढ़ने नहीं होते हैं, कुछ सेलेक्टेड ही आपको आर्टिकल पढ़ने होते हैं। तो उसका भी एक वीडियो आ जाएगा जिसमें आपको केवल सेलेक्टेड हैं आर्टिकल्स और कैसे याद करना है वो भी वहाँ पे हम लोग देखेंगे। बट यहाँ पे जो आपको पूछा गया था कि अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा से संबंधित, तो ये आर्टिकल 29 है, ठीक है, सेकेंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। बात करें 42, 18 और 24 की, तो यहाँ पे जो आर्टिकल 42 है वो है काम और मातृत्व राहत के न्याय और मानवीय स्थितियों के लिए प्रावधान। और आर्टिकल 18 जो है ये उपाधियों का उन्मूलन है। कम से कम 20, 24, 25 तक तो आपको ऐसे ही एकदम रटा होना चाहिए। और आर्टिकल 24 है वो कारखानों आदि में बच्चों के रोजगार पर प्रतिबंध, ठीक है, आर्टिकल 24। अगले क्वेश्चन की तरफ अगर हम लोग बढ़ जाएं तो नाइन्थ क्वेश्चन जो है, निम्नलिखित में से किस शहर में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना पहला कारखाना स्थापित किया था? तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि निम्नलिखित में से किस शहर में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना पहला कारखाना स्थापित किया था? तो कोचीन, कोलकाता, कालीकट या फिर सूरत। तो ये आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सूरत, ठीक है। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन आपका करेक्ट है। ये आपका मिड हिस्ट्री से आपका क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो हिस्ट्री आपको देखने को मिल रहा है, पॉलिटी देखने को मिल रहा है, स्पोर्ट्स आपको देखने को मिल रहा है।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि सितंबर 2018 में भारतीय तटरक्षक बल द्वारा कमीशन किए गए स्वदेश निर्मित पेट्रोल पोत का नाम क्या है? तो देखिए जितने भी क्वेश्चंस आपको बन सकते हैं जल सेना या फिर थल सेना या फिर आपके वायु सेना से रिलेटेड, तो यहाँ पे आपको इनसे रिलेटेड जितने भी आपके फाइटर जेट वगैरह हो गए, या फिर यहाँ पे जो शिप वगैरह हो गए, ठीक है, बोट वगैरह या फिर सबमरीन वगैरह, ये जो नए नए बनते हैं, नया नया स्वदेशी बनाया जाता है या फिर कहीं से मंगाया जाता है, तो उनको आपको याद रखना है। तो यहाँ पे सितंबर 2018 में भारतीय तटरक्षक बल द्वारा कमीशन किए गए स्वदेश निर्मित पेट्रोल पोत का नाम जो था वो था आई सी जी एस विजय, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे क्या था, करेक्ट था। अगला जो क्वेश्चन हमारा है, ये देखिए general awareness से आप कह सकते हो, साइंस का क्वेश्चन है कि मनुष्यों में ध्वनि डैश द्वारा उत्पन्न होती है। तो मनुष्यों में जो ध्वनि होती है, जैसे मैं अभी बोल रहा हूँ, तो आपने महसूस किया होगा कि किससे ध्वनि उत्पन्न होती है। तो हम लोग अपने कंठ से बोलते हैं, ठीक है, यहीं से हमारी जो ध्वनि होती है यहाँ से आती है कंठ से, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। अगला जो क्वेश्चन है हमारा ट्वेल्थ नंबर का, स्पीकर द्वारा लोकसभा की आचार समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे पुनर्नामित किया गया है? तो ये भी हमारा उस टाइम का करंट अफेयर का क्वेश्चन था कि उस टाइम पे आचार समिति के अध्यक्ष रूप अध्यक्ष के रूप में किसे पुनर्नामित किया गया था स्पीकर द्वारा। तो ये आपके लाल कृष्ण आडवाणी थे, ठीक है। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन आपका करेक्ट था, राइट। तो अगला क्वेश्चन आप देख सकते हो कि ये आपका Reasoning से क्वेश्चन है। तो आगे के जो आपके बारह क्वेश्चन होंगे वो आपको Reasoning से देखने को मिलेंगे। तो पहला जो क्वेश्चन है Reasoning का वो क्या है कि दिए गए कथन पर विचार कीजिए और निर्णय लीजिए कि दी गई धारणाओं में से कौन सी धारणा अंतर्निहित है। तो आपके सामने स्टेटमेंट है, ठीक है, और उसके पीछे की जो धारणा है, कॉन्सेप्ट है, वो आपको बताया गया है। तो क्या है कथन, सफल लोग जीवन में खुश रहते हैं, और उसके नीचे जो धारणा दी गई है कि जो दुखी होते हैं वे सफल नहीं होते, ये पहला कॉन्सेप्ट है। दूसरा कि कई बार किसी के प्रयासों में सफलता खुशी देती है। तो आपको ये बताना है कि इन दोनों में से कौन सा कॉन्सेप्ट जो है इसको फॉलो करता है स्टेटमेंट को। आपको अपने से कोई भी इसमें दिमाग नहीं लगाना होता है, ये जो स्टेटमेंट बोल रहा होता है उसी को मान लिया जाता है कि यही सब कुछ है, हंड्रेड परसेंट ये करेक्ट है। अब उसके रिगार्डिंग आपको पहला और दूसरा जो स्टेटमेंट दिया गया है बताना है कि कौन इसमें से कौन सा स्टेटमेंट इसको फॉलो कर रहा है जो यहाँ पे स्टेटमेंट दिया गया है, राइट। तो आपको इसमें अलग से कोई दिमाग नहीं लगाना है कि नहीं सफल लोग वो होते हैं, ये होते हैं, ऐसा वैसा, ठीक है। तो जो पहला है कि जो दुखी होते हैं वे सफल नहीं होते, तो क्या ऐसा इस स्टेटमेंट में कहीं भी लिखा गया है? सफल लोग जीवन में खुश रहते हैं, ऐसा बस दिया गया, सफल लोग और खुशी के बारे में। तो दुखी जो दुखी होते हैं उनके बारे में तो कुछ दिया ही नहीं गया है। तो पहला स्टेटमेंट आपका गलत है। दूसरा है कि कई बार किसी के प्रयासों में सफलता खुशी देती है, ठीक है, और ये बोल भी रहा है कि सफल लोग जीवन में खुश रहते हैं, तो ये आपका जो स्टेटमेंट है वो आपका क्या है कि करेक्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि कई बार किसी के प्रयासों में जो सफलता है, देखिए सफलता खुशी देती है, और यहाँ पे है भी कि सफल लोग जीवन में खुश रहते हैं। तो सेकंड जो ऑप्शन है यहाँ पे हमारा वो क्या है, ये कॉन्सेप्ट उसको फॉलो कर रहा है, तो केवल धारणा दो निहित है, ठीक है। सो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे क्या है आपका करेक्ट है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रमंडल खेलों में इकहत्तर देशों ने भाग लिया, नीचे से मॉरिशस अड़तीसवें स्थान पर है, तो ऊपर से कौन से स्थान पर है? देखिए ऐसे क्वेश्चंस आपको कुछ इस तरीके से भी पूछ दे, पूछ देते हैं कि अगर दे दे कि लेफ्ट साइड से, मतलब आपका इधर बाएँ से कोई भी व्यक्ति कुछ बोल देगा कि आपको आठवें स्थान पर है, तो बताइए कि राइट साइड से वो किस स्थान पर आएगा। तो वैसा ही क्वेश्चन ये भी है कि राष्ट्रमंडल खेलों में इकहत्तर देशों ने भाग लिया, ठीक है, और वहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि बताइए मॉरिशस नीचे से, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें मॉरिशस नीचे से कौन से स्थान पर है, अड़तीसवें स्थान पर है, और टोटल जो यहाँ पे पार्टिसिपेंट्स हैं वो इकहत्तर हैं, राइट। तो ऐसे क्वेश्चंस में आपको क्या करना है, डायरेक्टली जो इकहत्तर है उसको अड़तीस से आप पहले घटा लो तुरंत, ठीक है। इकहत्तर से अगर आप अड़तीस को घटा लोगे तो आपका कितना हो जाएगा यहाँ पे, तो ये आपका हो गया थ्री हो गया यहाँ पे, और ये छः में से तीन गया तीन, तो तैंतीस टोटल हो गया, ठीक है। तो इकहत्तर में से जब आप इस अड़तीस को निकाल देते हो नीचे से, तो आपको जो ऊपर के बचे होते हैं वो कितना बचा, तैंतीस, और आपको क्या चाहिए कि ऊपर से कौन से स्थान पर है, तो तैंतीस तो बचे हैं, कौन से स्थान पर है वो बताने के लिए आपको एक ये अड़तीसवां वाला बताना पड़ेगा ना, एक और जोड़ना पड़ेगा। तो इसका मतलब तैंतीस में आप एक जोड़ दो, तो इसका मतलब कि चौंतीसवें स्थान पर वो है, इसलिए फोर्थ ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो आपको कभी भी ऐसा क्वेश्चन पूछे तो आपको केवल यही कॉन्सेप्ट लगाना है, केवल अगर दाएँ से बाएँ वाला भी पूछे आपसे, ठीक है, दाएँ से बाएँ वाला भी, तो भी आपको यही कॉन्सेप्ट लगाना है कि जो भी पूछे कि दाएँ से या बाएँ से इस स्थान पर है तो बताइए कि उसके अपोजिट से किस स्थान पर है। तो आपको जो टोटल नंबर है उसमें से उसको घटा लेना है, जो बचा खुचा रहेगा वो आएगा, उसमें आपको एक जोड़ करके बता देना है कि वो किस स्थान पर है, राइट। तो आपका ये भूले ना, इस वजह से मैं ऐसा बता रहा हूँ कि आपको हमेशा यही करना है कि सब्सट्रैक्ट करके एक जोड़ देना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, उस विकल्प का चयन कीजिए जो अन्य तीन विकल्पों से भिन्न है। तो यहाँ पे देखिए आपको जितने भी ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं जिसमें आपको ऑड वन सेलेक्ट करने होते हैं, कौन इसमें से डिफरेंट है, तो इसका कोई भी एक मतलब लिमिटेड पैटर्न नहीं होता है, अनगिनत ऐसे बनाए जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बस हमको एक दो बार में पहले देखना होता है, एक दो अटेम्प्ट करके अगर हमको आ रहा है तो करना चाहिए, अदरवाइज टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। यहाँ पे देखिए सिक्सटी नाइन है, वन वन फाइव है, फोर्टी सेवन या वन सिक्सटी वन, तो देखने से ही पता चल जा रहा है कि सिक्सटी नाइन और वन वन फाइव तो पक्का है कि ये किसी न किसी से कट जा रहे हैं। तो यहाँ पे प्राइम नंबर वाला कॉन्सेप्ट तो बिल्कुल भी नहीं लगेगा। अब हम देखते हैं कि ये लगभग तीन से कट रहा है, कितने से, तीन दूनी के छः और तीन तीन नौ, तेईस से कट जा रहा है, और ये आपका ये भी तीन से कट जा रहा है, और ये आपका तीन तीन पाँच पंद्रह, तीन से नहीं कट रहा है, इसका मतलब ये कॉन्सेप्ट थोड़ा ठीक नहीं लग रहा है, ये पाँच से कट जा रहा है, ठीक है। तो पाँच से अगर कट जा रहा है तो कितना आएगा यहाँ पे, पाँच दूनी के दस और पाँच दूनी के दस, पाँच तिया पंद्रह, तेईस, ठीक है, तेईस से कट जा रहा है ये भी, और ये भी कट जा रहा है, तेईस तिया उनहत्तर, ठीक है। तो ये आपका हो गया। और यहाँ पे फोर्टी सेवन तेईस से नहीं कट रहा है, क्या एक सौ इकसठ तेईस से कट जाएगा, तो देख लेते हैं, तेईस हो गया यहाँ पे, सात बार अगर ले जाएँ तभी तो एक आएगा, तो सात तिरी के इक्कीस और सात दूनी के चौदह तो सोलह, तो यहाँ पे देखिए ये तेईस साते एक सौ इकसठ ये हो जा रहा है, तेईस पाँच एक सौ पंद्रह और तेईस तिया उनहत्तर, ये तीनों के तीनों तेईस से कट जा रहे हैं, लेकिन फोर्टी सेवन आपका तेईस से नहीं कट रहा है, इस वजह से ये हमारा ऑड वन हो जाएगा, डिफरेंट हो जाएगा, इस वजह से थर्ड ऑप्शन हमारे यहाँ पे क्या हो गया, करेक्ट हो गया। अगला जो क्वेश्चन है देखिए आपका, आ, अभी तक तो कोई ऐसा टफ क्वेश्चन नहीं दिख रहा है। उस वैकल्पिक का चयन कीजिए जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। ये तो आपका और भी अच्छा क्वेश्चन होता है, अल्फ़ाबेट वाला जो होता है काफ़ी ईजी होता है। यहाँ पे आपको बस ये याद होना चाहिए कि इनके इनका जो नंबर है वो क्या है, ठीक है, अल्फ़ाबेट में। तो बी ई एफ सी ये किस नंबर पर आते हैं, बस आपको ये याद होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे टू हो गया, फाइव हो गया, सिक्स हो गया, थ्री हो गया, ये तो ईजी था। बट यहाँ पे देखिए ई डी बी एफ है, इसके नीचे यहाँ पे लिख लेते हैं तो ई का पाँच होता है, डी का चार, बी का दो और एफ का सिक्स होता है, ठीक है। तो ये आपको एकदम जुबान पे होना चाहिए ताकि आप जल्दी इसको कर पाओ। अब हम देखते हैं क्या पैटर्न बन रहा है इसमें। तो आप इसमें देख सकते हो कि तीन का गैप है प्लस तीन का, इसमें माइनस एक का गैप है और इसमें माइनस फोर का गैप है और इसमें प्लस तीन का गैप है। तो कोई ऐसा पैटर्न नहीं बना, ठीक है, ना ही इसमें कोई, अगर ना बने पैटर्न तो आप एक बार देखा करो कि कोई वावेल कॉन्सोनेंट का तो कॉन्सेप्ट नहीं है, क्योंकि इसमें एक ही वावेल है ई, और ई वावेल है तो ई का कोई यूनिक होता, बाकी जो कॉन्सोनेंट है उनका एक समान होता, तो ऐसा भी नहीं है। इस वजह से यहाँ पे जैसे का तैसे हम लोग अब आगे बढ़ जाएंगे कि ये क्या कह रहा है। ये देखिए वी वाई जेड डब्ल्यू है, तो वी का सीधा सीधा बाईस होता है, आपको याद होना चाहिए। वाई देखिए सीधा जेड के पहले आता है, टोटल लेटर छब्बीस होते हैं तो वाई का पच्चीस हो जाएगा और जेड का छब्बीस हो जाएगा और डब्ल्यू का तेईस हो जाएगा, ठीक है। अब सेम ऐसा ही हम लोग करते हैं कि दो से तीन अधिक था ये पाँच, तो बाईस से अगर तीन आप अधिक करोगे तो पच्चीस आएगा और पच्चीस होता है वाई का, ठीक है। और यहाँ पे देखिए पाँच में से एक गया था तो चार आया था, तो पच्चीस में से एक जाएगा तो चौबीस आएगा और चौबीस होता है एक्स का। यहाँ पे छब्बीस है, यहाँ पे छः था तो चार घटाया था हमने, जब यहाँ पे आप चार घटाओगे तो ये बाईस आएगा और बाईस का भी होता है, और यहाँ पे तेईस है, तीन जोड़ा गया तो छब्बीस जेड आ जाएगा। तो वाई एक्स भी जेड आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे क्या हो गया आपका, करेक्ट हो गया। तो इससे भी आपको थोड़ा फास्ट होना पड़ेगा, आप ऐसे ऐसे जितने भी जहाँ से भी ट्रिक वगैरह मिले आप उसको जरूर इन सब में अप्लाई किया करो। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे अक्षरों का कौन सा समूह दी गई अक्षर श्रृंखला में रिक्त स्थानों पर क्रमिक रूप से रखे जाने पर इसे पूरा करेगा। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन जब भी आते हैं ना तो मैं आपसे एक चीज़ कहूँगा कि आप पहले इसको काउंट कर लिया करो स्क्रीन पर ही, ऐसे लिखा मत करो, बस मैं ऐसे समझाने के लिए लिख रहा हूँ। L M dash K M dash K L N dash, तो डैश के साथ आप इसको पहले काउंट कर लो तो कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, टोटल चौदह है। इसका मतलब ना ही ये तीन का पेयर बन रहा है ना ही ये चार का पेयर बन रहा है, ठीक है। अगर चार का पेयर बनाओगे तो बारह पर जाकर के रुक जाएगा, दो लेटर बच जाएंगे। तीन का पेयर बनाओगे तब भी बारह पर जाकर रुक जाएगा, दो लेटर रह जाएंगे। तो इसका मतलब पेयर नहीं बन रहा है। तो आपको अब क्या करना है, जो ऑप्शन है उनको पुटअप करना है। इसमें कैसे पुटअप करना है, आपको सारे ऑप्शन यहीं पुटअप करना है, बार बार ये लिखने की जरूरत नहीं है। तो जैसे यहाँ पे L triple triple N K है तो आप ऐसे लिख दो एल जहाँ जहाँ डैश है ट्रिपल एन के हो गया, देखिए एक बार का। अब आप इसको पढ़ दीजिए simply, K L M N L M N K M N K L N K, ठीक है। तो यहाँ पे आपका कोई पैटर्न बनता हुआ नज़र आपको नहीं आ रहा है वैसा, तो आप सेकंड ऑप्शन पे जाओगे, सेकंड ऑप्शन को जस्ट इसके नीचे लिख दो एल यहाँ पे एम फिर एन एन के, यही तो है सेकंड ऑप्शन में एल एम एन एन के, तो एल एम एन एन के हमने लिख दिया। अब इसको भी पढ़ लो, के L M M L M N K M N K L N K. तो यहाँ भी आपको कुछ वैसा पैटर्न नहीं मिल रहा है, चार चार का जनरली चार चार का ही पैटर्न बनता है, बट ज़रूरी नहीं है। अब देखिए अगर मैं यहाँ पे आपका समय बर्बाद नहीं करूँगा, इस वजह से मैं बता दूँ कि थर्ड और फोर्थ यहाँ पे भी ये भी आपको कोई पैटर्न बनता हुआ नज़र नहीं आएगा, ठीक है। तो ये इसी वजह से काफ़ी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ पे होना क्या था कि जो फर्स्ट ऑप्शन आपका है उसमें यदि आप ध्यान से देखोगे तो अगर आप चार चार का पेयर बनाओ तो आपका आएगा के एल एम एन, उसके बाद एल एम एन के, ठीक है, यही तो है एल एम एन के। तो आप देखोगे कि ये जो के है स्टार्टिंग का पहला लेटर वो लास्ट में चला जा रहा है, मतलब यहाँ पे आ गया, बाकी ये एल एम एन ये आगे आ जा रहे हैं, ठीक है, मतलब ये पीछे खसकता चला जा रहा है। ऐसे ही अब आगे आप यहाँ पे देखोगे तो यह एम एन के एल, देखिए जो एल था अगेन वो चला गया यहाँ पे लास्ट में आ गया कि नहीं, और एम एन के यहाँ पे आ गया। अब देखिए यहाँ पे एम चला जाएगा लास्ट में, एन के आ जाएगा, तो एन के यहाँ पे है तो एन के, तो ये पैटर्न इसमें बन रहा था, इस वजह से जो आपका पहला आंसर है वही आपका क्या है, करेक्ट है। तो अगर तो ये पेयर बन जाता, जैसे सोलह अगर होता तो चार चार का पेयर बन जाता है कि नहीं, और बीस होता तो पाँच पाँच का भी पेयर बन सकता था, चार चार का भी बन सकता था। तो अगर पेयर बन जाता है तो थोड़ा अच्छा रहता है और पैटर्न ऐसा दिख जाए तो बढ़िया रहता है जो बार बार रिपीट करे, लेकिन यहाँ पे रिपीट नहीं कर रहा था, इस वजह से थोड़ा अच्छा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन अगर हम लोग देख लें तो स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन से है, तो मैं यहाँ पे पूरा नहीं पढ़ रहा हूँ, ठीक है। इसमें जो भी स्टेटमेंट दिए होते हैं आपको उसी को सही मान के चलना है, अपना कोई भी दिमाग नहीं लगाना है। तो पहला जो स्टेटमेंट है कि सभी फूलदान फूल हैं, तो सभी फूलदान, मैं फूलदान को एफ डी से डिनोट कर रहा हूँ, सभी फूलदान जो है वो देखिए यहाँ पे फूल हैं, तो यहाँ पे फूल हो गए। उसके बाद है कोई फूल पौधा नहीं है, तो कोई फूल पौधा नहीं है तो पौधा को मैं कहीं अलग दिखा दूँ तभी तो कोई फूल पौधा नहीं है। यहाँ पे देखिए एक और कॉन्सेप्ट होता है ऑल, सम और नो का, ठीक है, जो कि काफ़ी अच्छा कॉन्सेप्ट होता है, इससे कभी भी आपका गलत नहीं होगा इन सब वाले में, क्योंकि कभी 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 ये कठिन क्वेश्चन दे देता है जिसमें आप गलती कर देते हो, लेकिन इस वाले एक मेथड होता है इससे आप कभी भी गलती नहीं करोगे। बट ये मेथड आपको याद रखना पड़ता है, भूल जाता है एक दो महीने के बाद अगर आप इसको छोड़ देते हो। लेकिन ये जो ट्रेडिशनल वे है ये कभी भूलता नहीं है, हमेशा के लिए रहता है, इस वजह से आप ऐसे ही किया करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए यहाँ पे जो आपका कंक्लूजन है कि कोई फूलदान पौधा नहीं है, तो यहाँ पे फूलदान है और यहाँ पे पौधा है, तो कोई फूलदान पौधा नहीं है, यहाँ भी दिख रहा है, तो इसका मतलब ये कंक्लूजन बिल्कुल करेक्ट है। कुछ पौधे फूलदान हैं, तो यहाँ पे जो पौधे हैं क्या कुछ पौधे फूलदान हैं, यहाँ से तो नहीं दिख रहा है, कोई भी ऐसा सम का रिलेशन तो है नहीं, तो सेकंड गलत है, इसका मतलब केवल पहला ही यहाँ पे अनुसरण करता है, तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें तो अभी तक तो ठीक ही ठाक क्वेश्चन आ रहा है। यदि F A C E T I O U S शब्द के अक्षरों को वर्णानुक्रम में व्यवस्थित किया जाए, मतलब डिक्शनरी के आधार पे, तो बताना है कि कौन सा अक्षर अंतिम से तीसरा अक्षर होगा।
तो देखिए अंतिम से बोला है तीसरा अक्षर होगा, तो आप शुरुआत में जाओ ही मत, आप देखो कि सबसे लास्ट में इसमें कौन आ सकता है, तो आप बस कुछ भी रैंडमली लिख दो। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है एस, ठीक है एस, उसके बाद यहाँ पे टी भी है तो टी भी है, कोई बात नहीं, पीछे वो आएगा, यू भी है, यू पीछे आएगा, यू के बाद कोई है क्या यहाँ पे, यू के बाद यहाँ पे आप देखोगे U V W X Y Z कोई नहीं है, तो यही दिख रहा है आपको S T U, S T U, तो अंतिम से तीसरा एस हो गया, एस आपका राइट आंसर हो गया। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे आपको स्टार्टिंग से नहीं ढूंढना है कि पहले ए लिखें फिर उसके बाद आप यहाँ पे सी लिखो, ऐसे करते हुए नहीं जाना है, आपको डायरेक्टली अंतिम से आ जाना है और कोई भी एक लेटर लास्ट का लगभग उठा लो और उसके बाद आप खोज लो कि लास्ट में और इसके क्या क्या आ सकता है। तो एस के बाद टी इसमें दिख रहा था, यू दिख रहा था, तो लास्ट से यही दिख रहा है, तो लास्ट से तीसरा आपका एस आ जाएगा, तो एस आपका करेक्ट हो जाएगा आंसर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि दिए गए प्रश्न पर विचार कीजिए और तय कीजिए कि निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन प्रश्न का उत्तर देने के लिए पर्याप्त हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको एक स्टेटमेंट दिया गया है कि रीमा, उषा और नैना में सबसे छोटा कौन है। अब आपको इन दोनों स्टेटमेंट को पढ़ करके बताना है कि क्या केवल पहला ही स्टेटमेंट इसके लिए पर्याप्त था कि इसका आंसर दे दे, या दूसरा स्टेटमेंट की भी जरूरत पड़ रहा है, या केवल दूसरा ही स्टेटमेंट काफ़ी है इसका आंसर देने के लिए। तो उसके लिए तो आपको पहला स्टेटमेंट और दूसरा स्टेटमेंट देखना होगा। तो पहला स्टेटमेंट कहता है कि वीणा उषा से छोटी है, तो वीणा को मैं वी मान लेता हूँ, और उषा से छोटी है, इसका मतलब है कि ये छोटी है उषा से, उषा बड़ी है इससे, तो ऐसे हमने सिंबल कर, कर लिया इसका। अब कह रहा है लेकिन रीमा से बड़ी है, जो वीणा है रीमा से बड़ी है, इसका मतलब रीमा के लिए तो इसके फिर बड़ा वाला साइन लगाना होगा। तो ये पहला स्टेटमेंट हो गया। क्या इससे आप बता सकते हो कि रीमा, उषा, नैना में सबसे छोटा कौन है? तो नैना को तो यहाँ पे कहीं जिक्र भी नहीं है, तो पहला स्टेटमेंट से तो हम लोग नहीं दे सकते हैं, ठीक है। तो आपके कुछ ऑप्शन इसमें से एलिमिनेट हो जाएंगे। दूसरा है कि रीमा की छोटी बहन का जन्म उसी वर्ष में हुआ जिस वर्ष में नैना का जन्म हुआ था। तो यहाँ पे ये रीमा है और इसकी छोटी बहन का जन्म उसी वर्ष में हुआ था जिस वर्ष में नैना का जन्म हुआ था। तो नैना और रीमा की जो छोटी बहन है, ठीक है, वो एक ही साल में पैदा हुई थी, मतलब वो एक ही उनका एज रहा होगा। इसका मतलब रीमा से तो कंफर्म है कि नैना छोटी होगी, क्योंकि इसकी छोटी बहन का जन्म उसके साथ हुआ है। तो नैना रीमा से छोटी हो गई, रीमा यहाँ पे है, तो छोटी का मतलब सिंबल कैसे लगाओगे आप, रीमा बड़ी है नैना से, तो ऐसा हो गया। तो देखिए आपको जो दूसरा स्टेटमेंट केवल इतना ही दिया गया है, तो आप इससे ये भी नहीं बता सकते कि रीमा उषा नैना में कौन सबसे छोटा है, क्योंकि उषा का तो स्टेटमेंट आपको पहले में दिया गया है। तो इसका मतलब है कि अब तो आप बता सकते हो कि रीमा, उषा, नैना में कौन सबसे छोटा है, तो नैना सबसे छोटी है। तो आपको दोनों स्टेटमेंट की जरूरत पड़ी, तो दोनों कथनों की आवश्यकता नहीं है, दोनों कथन एक साथ पर्याप्त है। तो सेकेंड ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा कि दोनों स्टेटमेंट आपको लगेंगे इसमें, ठीक है, आंसर बताने के लिए। तो सेकेंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो गया। अगला जो क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी वन नंबर का, कि दिए गए विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता है, ठीक है। तो नहीं बनाया जा सकता है, यहाँ पे जब आपको काफ़ी लगे कि इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं तो आप जस्ट स्टार्टिंग से लिख लिया करो कि पी है, आर है, देखिए पी कितनी बार आया है यहाँ पे, पी पी दो बार आया है तो दो बार लिख लिया, आर दो बार आया है तो दो बार लिख लिया हमने, ओ एक बार आया है तो एक बार लिख लिया हमने, एस एक बार आया है तो एक बार लिख लिया हमने, पी हो चुका है, ई एक बार आया है, ई एक बार आया है, आर भी एक बार आया है और आई भी एक बार आया है, और टी भी एक बार आया है और वाई भी एक बार आया है, ठीक है। अब आप यहाँ से बनाना शुरू कर दो, ठीक है। तो पी आर भी है, ओ भी है, पी भी है, ई भी है, आर टी वाई, पी देखिए दो बार आया है तो सही है, इससे बन सकता है। ऐसे टॉपर्स है, टॉपर्स में पी दो बार आया है तो पी दो बार आया है, टी भी आया है, ओ भी आया है, ई आर एस सब है इसमें, तो ये भी बन सकता है। रिपोर्ट्स, ठीक है, आर ई पी सब है, ओ भी है, आर भी है, टी भी है, एस भी है, तो ये भी बन सकता है। इसका मतलब फोर्थ नहीं बनेगा तो आपको डायरेक्ट यही आंसर हो जाएगा। बट यहाँ पे पी है, आर है, आई है, ई है, एस टी एस, एस दो बार आया है, जबकि एस आपका देख सकते हो एक ही बार आया है, तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे आपका दिमाग तुरंत यहाँ पे दौड़ना चाहिए कि एस एस दो बार दिख रहा है, एस यहाँ पे एक ही बार है, तो यही नहीं आएगा, ठीक है। तो अगर आपको ऑप्शन में डायरेक्टली दिख जा रहा है तब तो अच्छी बात है, अदरवाइज तो आप जैसा फॉलो कर रहे हो मतलब प्रोसेस को आपको फॉलो करना पड़ेगा। अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि वरुण अपने घर से चलता है और उत्तर पश्चिम दिशा में तीस किमी चलता है। तो आपको पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ना है, डायरेक्ट फिर सॉल्व करना शुरू कर देना है, क्योंकि हमारा क्वेश्चन देखते ही पता चल जा रहा है कि हमको पहले east west north south clear कर लेना है। तो आप अपना अपने से बना लिया करो कि मेरा कौन सा साइड क्या रहेगा। तो जैसे मेरा तो यही चलता है कि ईस्ट, उसके बगल में वेस्ट और नॉर्थ इधर है और साउथ, ठीक है। तो मैं तो हमेशा ऐसे ही बनाता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि वरुण अपने घर से चलता है और उत्तर पश्चिम दिशा में तीस किमी चलता है। तो उत्तर ये हो गया, पश्चिम ये हो गया, मान लेते हैं यहाँ से चलना शुरू किया है तो उत्तर पश्चिम दिशा में तीस किलोमीटर चला, फिर दक्षिण पश्चिम दिशा में तीस किलोमीटर चला, तो ये हो गया हमारा दक्षिण, ये हो गया पश्चिम, तो मतलब अब इस साइड में चलेगा, तो मतलब इस साइड में वो कितना चल रहा है, अगेन थर्टी किलोमीटर। उसके बाद क्या है, इसके बाद वह दक्षिण पूर्व दिशा में तीस किमी चलता है, दक्षिण ये हो गया, पूर्व ये हो गया, मतलब इधर जाएगा दक्षिण पूर्व दिशा में, तो अगेन इधर चलता है और अगेन तीस ही किलोमीटर चलता है। फिर वह अपने घर की ओर मुड़ता है, वह किस दिशा में बढ़ रहा है, तो घर उसका तो यहाँ था, तो इस दिशा में अब मुड़ रहा है, तो अब ये किस दिशा में है, तो आप देख सकते हो नॉर्थ एंड ईस्ट, मतलब उत्तर और पूर्व दिशा में है। तो फर्स्ट ये ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो इजी जी क्वेश्चन है ये सब। अगला देखिए मिरर वाला क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प निम्नलिखित आकृति के सही दर्पण प्रतिबिंब को दर्शाता है। तो इसमें अब देखिए आप तुरंत ऑप्शन पे जाया करो, पहले ऑप्शन को एलिमिनेट किया करो, क्योंकि यहाँ पे पहले ही कुछ ऑप्शन एलिमिनेट हो जाते हैं। यहाँ पे मिरर है, आपको दिख रहा है कि वाई है, तो इसका मतलब कंफर्म है कि वाई ही पहले आएगा और कुछ उल्टा होके आएगा, ठीक है। तो पी आ रहा है यहाँ पे, इसका मतलब ये बिल्कुल गलत है, और तीनों में वाई वाई आ रहा है, लेकिन एक वाई तो डायरेक्टली हूबहू ऐसा ही आ जा रहा है, जबकि मिरर, मिरर में ऐसा नहीं आएगा, मिरर में वाई ऐसा आएगा, इसका मतलब ये भी एलिमिनेट हो गया। अब आपका केवल दो और तीन स्टेट ऑप्शन बचा है। तो अब देखते हैं कि वाई के बाद टी आएगा, टी भी ठीक है। फिर यहाँ पे नाइन है, नाइन आपका कुछ ऐसे आना चाहिए मिरर में, ठीक है, जबकि ये आया है, ये नहीं आया है, इसका मतलब यहीं से आपको पता चल गया कि सेकंड ऑप्शन करेक्ट है, आगे आपको खोजने की जरूरत नहीं है। तो जितना कम से कम हो सके उतना समय आपको देना है, कम से कम समय देना है, ठीक है। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो गया ट्वेंटी थ्री का। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी फोर्थ नंबर का, छात्रों की पंक्ति में मधुर दाएं से आठवां है और सुकुम बाएं से आठवें स्थान पर है। जब मधुर और सुकुम अपना स्थान परस्पर बदल लेते हैं तो सुकुम बाएं से सोलहवें स्थान पर आ जाता है और पंक्ति में पंक्ति में पूछ रहा है कितने छात्र हैं, तो अगेन देखिए जो अभी हम लोग क्वेश्चन किए थे पहले वही वाला क्वेश्चन <clears throat> बस, बट थोड़ा सा इसमें और ऐड किया गया है कि छात्रों की पंक्ति में मधुर, देखिए यहाँ पे मधुर दाएं से आठवां स्थान है, तो दायां आपका इधर हो गया राइट साइड, ठीक है, और आठवें स्थान पे, तो let us suppose यहाँ पे कहीं है आठवें स्थान पे, तो इधर से मैं जो लिखूंगा वो आठ नीचे लिखूंगा और ऊपर से देख लेते हैं, मतलब इस साइड से लेफ्ट साइड से, कि जब यहाँ पे कह रहा है छात्रों की पंक्ति में मधुर दाएं से आठवां स्थान है, तो यहाँ पे मधुर है, ठीक है, दाएं से आठवां स्थान पर, और सुकम जो सुकम है वो बाएं से आठवें स्थान पर है, तो सुकम यहाँ पे वो बाएं से आठवें स्थान पे हम लोग मान लेते हैं यहाँ पे है, सॉरी यहाँ पे आठ लिखता हूँ और यहाँ पे सुकम एस से डिनोट कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये ज़रूरी नहीं कि यहीं पे हो, हो सकता है आठवां इधर भी आ जाए क्योंकि इतने स्टूडेंट ही हो या फिर इतने मतलब लोग बैठे हो इसमें इस पंक्ति में। बट यहाँ पे हम लोग अगर देखेंगे तो अभी इतना ही हम लोग सपोज करके चल रहे हैं। अब आगे देखते हैं क्या बोल रहा है कि जब मधुर और सुकम अपना स्थान परस्पर बदल लेते हैं, अब मधुर यहाँ पे आ जाता है और सुकम यहाँ पे आ जाता है, तो क्या कह रहा है, तो सुकम बाएं से सोलहवें स्थान पर आ जाता है, बायां हमारा इधर है, सुकम अगर अपना स्थान यहाँ पे बदल लेता है तो इसका मतलब ये यहाँ पे सोलहवें स्थान पे रहता है, मतलब ये आपका सोलहवां स्थान है। तो सोचिए ये यहाँ तक कितना है, टोटल सोलह लोग हैं, यहाँ तक हमको पता चल गया कि सोलह लोग हैं, और ये आठवां स्थान था दाएं से, इसका मतलब इसके पहले कितने लोग रहे होंगे, सात लोग रहे होंगे, है कि नहीं। तो सोलह तो ये हो गए और बाकी इधर सात ही लोग रहे होंगे क्योंकि ये आठवां स्थान है ना राइट से, तो बाकी बचे इधर तो सात ही लोग, तो सोलहवां स्थान ये और सात और, तो टोटल यहाँ पे कितने हो गए, तेईस। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे क्या हो गया आपका, करेक्ट हो गया, तेईस लोग यहाँ पे हैं। तो यही कॉन्सेप्ट है इसके पीछे का कि आपको देख लेना होता है कितने बचे हैं, कितने थे यहाँ पे, कौन से स्थान पे था, ठीक है, उससे आपको ऐड कर देना है, तो सिंपली आपका आंसर आ गया। तो यहाँ तक आपका Reasoning कंप्लीट होता है, ठीक है। और इसके बाद मैं आपको आ, इसके बाद आपको एप्टीट्यूड, इसके बाद आएगा सेक्शन साइंस आएगा, तो हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा होता जा रहा है, राइट। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एप्टीट्यूड और जितने भी आगे के पोर्शन है आपके हिस्ट्री ऑफ इंडियन रेलवे वगैरह के, राइट। तो फिर ठीक है, thank you, tata, bye bye.